आज हम बहुत ही इंट्रेस्टिंग टॉपिक के साथ आजर हुए है इस जादा इंट्रेस्टिंग टॉपिक है इसमें आपको क्या करना है कि अलगेबिक एक्सप्रेशन को डिवाइट करना है अलगेबिक एक्सप्रेशन को डिवाइट करने के लिए कुछ स्टेप्स हैं हम आपको स्टेप बाई स्टेप यह बसे खाते हैं कि किस तर से आप डिवाइट करेंगे लेकिन इसको हम स्टार्ट करने से पहले बात बताते हैं कि अलगेबिक एक्सप्रेशन की डिविशन भी व यहां पर जो हमाई पस एक चेंज होता है, that is again x, variable उसका हमाई पस सिर्फ फर्ख होता है, variables हम किस तरह से find करेंगे, वो भी हम आपको दिखाते हैं Starting with the algebraic expressions, यहां पर आप देखिए, यहां पर आपके पास, यहां पर diviser और dividend में यहां पर पहला वाला term इसका देखना है, और dividend का भी पहला term आपको देखना है, जो भी dividend का पहला term आपको सिर्फ उसको consider करना है, आगी जो जितने भी terms हैं, दो हैं, तीन हैं, चार हैं, उनको आप आपने consider नहीं करना, आपने सिर्फ पहले वाले terms दोनों में consider करने हैं, ठीक है, फिर्स टेप क्या होगा, कि आप इस term को किसी ऐसे number से multiply करेंगे, कि आपके पास यह नीशे वाला number आए, यहां पर हमारे पास 1x है, 1 को हम किससे multiply करेंगे, और हमारे पास 5 आए कर पहले हम handle करत इसे multiply करेंगे कि हमारे पास x² है, तो हमारे पास students इसको हम किसी ऐसे number variable से multiply करेंगे, जो बेस से हो यह यहां है, लेकिन हमारे पास उसकी power ऐसी हो, कि इस power के साथ मिलके वो जो है, इस power के equal हो जाए, यानि add करें, तो 1 में हम क्या add करेंगे, कि 2 आजाए, obviously हम 1 में add करेंगे, तो हमारे पास 2 आजाएगा, ठीक है, यहां पर हमें variables के case में हमें सिर्फ powers को देखना है, और powers को add करना है, ठीक है, कितना हम x में कितने और x add करेंगे, जिनकी power क्या होगी, कि हमारे पास यह वाला x आजाएगा, जो हमें इस dividend में दिया हुआ है, ठीक है, x 1 x है, इसको हम नमबर आएगा, second step में हमें क्या करना होता है, कि जो हमारे पस नमबर आगया, that was 5x, इसको हमें multiply करना होता है, by both the terms, यहां पर बाहर जो हमारे पस दोनों terms है, तीन terms है, चार terms है, बाहर जितनी भी हमारे पस term है, उन सब से इस नमबर को हमें multiply करना पढ़ेगा, one by one, ठीक है, let's do it, 5x को हम multiply करेंगे by x minus 3y, जो बाहर हमारे पस दोनों numbers से, दोनों terms से multiply करेंगे, 5x से क्या हो जाएगा हमारे पस, 5x into x is equal to x square, plus minus minus, 5 के साथ plus कसाइन था, minus से हम multiply करेंगे, plus minus minus, 5, 3 से 15y, xy, ठीक है, यह x था और यह y हमारे पसा जाएगा 15xy, got it, 5x को है, minus 15xy, अब यहाँ पर हमारे पस थर्ड स्टेप क्या होता है, कि हमें subtraction करेंगे, जो हमारे पस जो भी term आ गया, इसको हम subtract करेंगे, और subtract करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, हमें sign change करना पड़ेगा, ठीक है, subtract, polynomial को जब हम subtract करते हैं, तो हमें क्या करना होता है, इनका sign change करना यहां पर यहांए प्लिस कने शाफे माइन से तो निए से अमने से तो बढ़ने का जाएगा यह कंसर मेगा तो इस्पलिस नीशे तो Ini Πिलस को मौने साइगे 3y squared, ठीक है, minus xy plus 3y squared, now what we have to do, अब हमें ये वाला term देखना है, ठीक है, dividend कर ये ही वाला term x, और ये जो हमाँ पस यहाँ पर है, ये वाला term, पहला वाला term हमें देखना है, अब हमें एक ऐसा number find करना है, ऐसा term find करना है, जिसको हम x से multiply करें, तो हमाँ पस xy आजाए, और minus xy आजाए, यहां हमाँ पर प्लस x था, plus को जब हम minus से multiply करेंगे, तो हमाँ पस minus आएगा, x को हम किस से multiply करेंगे, हमाँ पस xy आए, obviously we are going to multiply it with y, x को हम y से multiply करेंगे, तो हमाँ पस xy आजाएगा, first step done, हमें वो चीज, वो number मिलके है, जिस plus minus minus, sin को भी हम साथ multiply करेंगे, तो हमाँ पस हो जाएगा, x, y, minus minus, sin को multiply किया, plus y को जब आपने y से multiply किया, 3y से, तो हमाँ पस हो गया, 3y square, third step करेंगे, sin हम change करेंगे, subtraction के लिए, plus हो गया, minus हो गया, cancel, each other, और हमाँ पस answer आगया, that is 5x minus y, ठीके, moving ahead to another example, यहाँ पर आप देखिए, हमें divide करना है, यहाँ पर हमाँ पस trinomials हैं, ठीके, इनको हमने divide करना है, x, y, minus 3, x, minus 10 को हमने divide करना है, by x, q, minus 19, x, minus 30, first step, आपने देखना है, कि आपके पास ये वाला term, और ये वाला term, इसको हम किस से multiply करेंगे, कि हमाँ पस x cube आचाए, अब चुंकि हमाँ पस number कोई भी नहीं है, सिर्फ variables हैं, तो हमाँ पस यहाँ पर x की power है, 2, यहाँ पर हमाँ पस x की power 3, हमें किसी ऐसे x से multiply करना है, कि जिसकी power को हम 2 में plus करें, तो हमाँ पस 3 आचाए, तो जाहर है हम किसे multiply करेंगे, x 1 से, 1 को जब हम 2 में plus करेंगे, तो हमाँ पस आचाएगा, x raised to the power 3, now, second step, कि आपने, यह जो हमाँ पस x आगया, इसको आपने individually सब से multiply करना है, ठीक है, x square minus 3x minus 10, और जो हमाँ पस x आया था, इसको हमने सब से multiply करना है, x into x square is equal to x cube, plus minus minus 3x square minus 10x, now, here we have another step, यहाँ पर एक और आपके पास step है, कि आपके पास यह जो पूरे का पूरा polynomial आया है, इसको आपने इस तरह से arrange करके, यहाँ पर लिखना है, कि लाइक टर्म्स, लाइक टर्म्स के नीचे आए, यहाँ पर हमाँ पस एक्स cube है, तो इसको हम लिखेंगे x cube के नीचे, ठीके, हमारे पास जो है x, 10x है, इसको हम 10x, 19x के नीचे लिखेंगे, ठीके, यह 10x आया था, इसको हम 19x के लिखेंगे, और चुंकि हमारे पस x square का कोई value नी थी, तो हम इसको अलग से लिख लेते हैं, minus 3x square, clear, fourth step, sign change करेंगे, negative हो जाएगा, positive हो जाएगा, और यह positive हो तो आपके पास क्या जाएगा, minus 9x, ठीके, 19 में सापने 10, और sign minus कराएगा, क्योंकि 19 बढ़ा है, यहाँ पर students आपने करना यह है, कि आपने देखना है कि order किसका बढ़ा है, क्या x बढ़ा है, यह x square का order बढ़ा है, ठीके, यह second order का है, यह first order का number है, तो second order का number हम पहले लिख ठीके, यहाँ पर आप पहले लिखेंगे, 3x square, plus का sign इसली, क्योंकि इसका sign चेंज हो गया था, minus 9x, and अब उपर से हम यह 30 है, इसको नीशे ले आएगे, minus 30, again, similar procedure, repeat करेंगे, इसका पहला term देखेंगे, और इसको देखेंगे, numbers आगे हमाँ पस, 1 है यहाँ यहाँ पर, 1 को ह तो हमें जो है, x square लिखने की दिरुवत नहीं है, क्योंकि x square हमाँ पस already मौझूद है, तो 3 को जब हम x square से multiply करेंगे, 3x square आजाएगा, now, second step है, हमें क्या पर करना पड़ेगा, कि हमें इस 3 number को इस पूरे term से multiply करना होगा, ठीके, again, x square, minus 3x, minus 10, इस सब को हम multiply करेंगे, by 3, 3x 3x square, minus 3, 3 is a 9x, minus 3, 10 is a 30, ठीके, similar को, similar terms को, like terms को, like terms के नीचे लिखे, minus 9x, minus 30, four step, sign, change, cancelled, we got our answer, that is x plus 3, एक और example हम करेंगे,